किसान भाइयों, काफ़ी सारे किसान भाइयों के मुझे यहाँ पर कमेंट्स आए हैं और बोल रहे हैं हमें सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला। यानी सोलहवीं किस्त जो थी वो 28 फरवरी 2024 को रिलीज हो गई और काफ़ी सारे किसान भाइयों का यहाँ पे कमेंट्स आ रहा है कि हमें अपना रजिस्टर नंबर निकालना था, वो भी यहाँ से नहीं निकला। और काफ़ी सारे किसान भाई हैं कि हमारा फॉर्म स्टेट में पड़ा हुआ है, उसको हम कैसे अप्रूव करें, हम आपको उसके बारे में भी बताएंगे। और साथ में यहाँ पर ये भी बताने वाले हैं, काफ़ी सारे किसान भाइयों का कमेंट्स आया था कि लैंड सीडिंग की वजह से जो है उनको PMKisanSammanNidhi योजना का लाभ नहीं मिला। तो लाभ कैसे मिलेगा, आप लैंड सीडिंग को कैसे सही कर सकते हैं और स्टेट में पड़ा या फिर डिस्ट्रिक्ट में पड़ा फॉर्म को कैसे आप अप्रूव कर सकते हैं। और यहाँ पर जो सोलहवीं किस्त है उसके साथ ही आपको सारी किस्तों का पैसा भी दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको PMKisanSammanNidhi योजना की गवर्नमेंट वेबसाइट पे आ जाना है। आ जाने के बाद आपको अपना रजिस्टर नंबर निकालने के लिए क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही आप आएंगे, आने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ से आप जाकर अपना स्टेटस चेक करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर ये कैप्चा डालेंगे, बट यहाँ पर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, कैसे निकालना है रजिस्ट्रेशन नंबर, तो यहाँ पर योर रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का विंडो आ जाएगा। यहाँ पे सर्च बाई आप देख रहे होंगे, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल सकते हैं। तो हम आधार पे क्लिक करेंगे, ना कि मोबाइल पे क्लिक करेंगे। आधार पे क्लिक करने के बाद आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, कैप्चा फिल कर देना है। अब यहाँ पर काफ़ी सारे किसान भाइयों का कमेंट बोलेंगे कि सर हमें जो नंबर है हमारे पास नहीं है। कोई बात नहीं है, आप अपना रजिस्ट्रेशन आधार नंबर डालेंगे, कैप्चा डालेंगे और गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही ओटीपी सेंड हो जाएगा फिर एक आपके सामने विंडो आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर निकल आएगा। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर डालने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास जो ओटीपी है उसकी ज़रूरत नहीं है, रजिस्ट्रेशन नंबर वैसे ही निकल जाएगा। बिना ओटीपी के क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सामने निकल कर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि काफ़ी सारे किसान भाइयों का जो फॉर्म है वो वेटिंग फॉर अप्रूवल या फिर स्टेट में पड़ा हुआ है, तो उसको आप कैसे सही करेंगे, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो हम थोड़ा पीछे आएंगे और पीछे आ जाने के बाद यहाँ पर आकर सबसे पहले हमें यहाँ पे पीछे आना है और यहाँ पर आ जाने के बाद हमें सबसे पहले यहाँ पे status of self registration farmer CSC के ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही हम यहाँ पर जाएंगे, जाने के बाद में यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर और कैप्चा फिल करेंगे। देखिए आ गया, यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है और यहाँ पर कैप्चा फिल करना है। फिल करने के बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो भी डिटेल्स होगी वो निकल कर आ जाएगी। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपका फॉर्म जो कहाँ पर पड़ा हुआ है, स्टेट में पड़ा हुआ है, डिस्ट्रिक्ट में पड़ा हुआ है, तहसील में पड़ा हुआ है, जहाँ पे भी पड़ा हुआ है वहाँ से आप यहाँ पर ओपन कर लेंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर अप्रूव करने के लिए आपको एक वेबसाइट है उस पर जाना है और जाने के बाद ये गवर्नमेंट की ही वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे जाने के बाद वहाँ से जाकर आप अप्रूव करा सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको शुरू में दिखाया था। तो वहाँ से अप्रूव करने के बाद आपका जो भी प्रॉब्लम होगी वो सारी कुछ यहाँ से सही हो जाएगी, चाहे आपकी लैंड सीडिंग की प्रॉब्लम हो या फिर आधार सीडिंग की प्रॉब्लम हो या फिर आपकी स्टेट की प्रॉब्लम हो या फिर आपकी किसी और की ज़रूरत हो। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक वेबसाइट नीचे लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो सीधे आप वहीं पहुँच जाएंगे। सारा कुछ यूट्यूब पे दिखाना सही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आपको नीचे लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप जो भी आपकी समस्याएं हैं, प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। मैं वीडियो वहाँ पे डाल दूंगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। जो लिंक नीचे पड़ा हुआ है उस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो सारा कुछ आपकी समझ में आ जाएगा और आप अपना जो land seeding है, स्टेट में पड़ा हुआ है या फिर और कोई समस्या है, उसको भी आप यहाँ से जाकर सही कर सकते हैं।